Hello everyone, welcome to our channel. आज है हमारा फैब्रिक डिटेल्स वीडियो का पार्ट टू। इससे पहले मैंने पार्ट वन भी अपलोड किया था, जिसे आप सभी ने काफ़ी पसंद किया और उसमें मैंने एक सवाल भी देखा था कि किस कपड़े में हमें अस्तर डालना होता है, ये भी आप बताइए, तो वो भी मैं बताऊंगी। आज का वीडियो आपको कंप्लीट देखना है, बहुत नॉलेजेबल वीडियो रहेगा ये। कुछ न्यू कपड़े भी हैं, देखिए जैसे कि आप ये वाला कपड़ा देख सकते हैं। और आज मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जो लेडीज पेंट काफ़ी ट्रेंडिंग में है उस पर मैंने फोकस किया है कि इन फैब्रिक्स का हम और क्या-क्या बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए एक एक करके हम सारे मटेरियल्स को देखते हैं। तो सबसे पहला फैब्रिक है हमारा कॉटन फैब्रिक। अब कॉटन में बहुत सारे तरीके के कपड़े आते हैं, तो यहीं पर मैं एक कपड़ा और लेती हूँ और आपको फर्क दिखाती हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैंने दो तरह के कपड़े लिए हुए हैं, ये भी कॉटन है, ये भी कॉटन है। अब इनका अंतर समझिए आप। देखिए मैंने इसे ओपन कर लिया है। ये जो कॉटन का कपड़ा होता है ये काफी ज्यादा पतला होता है, आप देख सकते हैं बहुत ही पतला कपड़ा है। अगर आप इससे ब्लाउज के अस्तर में बनवाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप ले सकते हैं, लेकिन अगर सिंगल आप इससे ब्लाउज बनवा रहे हैं, कुर्ती बना रहे हैं, तो आपको बिल्कुल भी इसे नहीं लेना है, क्योंकि सर्विस नहीं देगी, बिल्कुल भी चलेगी नहीं। पैंट के लिए भी आपको इसे नहीं लेना है, इसे सिर्फ आप अस्तर में काम में लीजिए। अस्तर जो लाइनिंग डालते ना उसी में आप इसे यूज में लीजिए, बाकी आप लेंगे तो बिल्कुल भी चलेगा नहीं। तो ये तो हो गया कि ये आपको पैंट के लिए, कुर्ती के लिए किसी में भी नहीं लेना है सिंगल। अब हम इस कॉटन को देखते हैं। तो ये वाला जो कॉटन है बहुत अच्छा कपड़ा होता है गाइस, मैं आपको दिखाती हूँ खोलकर। देखिए मैंने इसे खोल लिया है। इसका जो कपड़ा है वो बहुत मोटा होता है, बहुत ज्यादा मोटा भी नहीं, ऐसा नहीं कि आप अनकंफर्ट फील करेंगे, लेकिन जो कपड़ा होता है सॉफ्ट भी बहुत है और काफी अच्छा कपड़ा होता है। इसका भी नाम कॉटन ही है, लेकिन आपको समझना है कि आप पतला वाला फैब्रिक ले रहे हैं, मोटा वाला फैब्रिक ले रहे हैं। ये जो कॉटन फैब्रिक है इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। मार्केट में ये साठ रुपये, पचास रुपये, सत्तर रुपये तक मिलता है और इससे आप पेटीकोट बना सकते हैं। पैंट के लिए भी एक बेस्ट ऑप्शन है ये, कुर्ती के लिए भी बेस्ट ऑप्शन है और, और भी कई चीजें आप इससे सलवार भी बना सकते हैं, चूड़ीदार बना सकते हैं, बहुत सारी चीजों में आप इसे इस्तेमाल में ले सकते हैं। अगर आप सिंगल ब्लाउज भी बनाना चाहते हैं तो इस फैब्रिक का बना सकते हैं। और स्पेशली लेडीज पेंट में अगर आपको डेली में कहीं आना जाना है, आप कंफर्टेबल रहे और सर्विस भी अच्छी दे, तो ये वाला कॉटन फैब्रिक बेस्ट होता है, ठीक है।
और इस कपड़े में आपको अस्तर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, सिंगल ही आपको इसे बनवाना है, इसमें लाइनिंग की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है।
इन दोनों कपड़ों की पहचान कैसे करना है तो देखिए ये दोनों मीटर वाइज मेरे पास बराबर है। ये भी तीन मीटर कपड़ा है, ये भी तीन मीटर कपड़ा है, लेकिन अगर मैं दोनों को उठाती हूँ तो इसका वेट कम है और इसका वेट ज्यादा है। वजन में ये कपड़ा ज्यादा है हमारा, ठीक है। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हैं कपड़े को।
अब नेक्स्ट ये जो फैब्रिक के ये न्यू न्यू चल रहा है, नया नया चल रहा है, अब इस फैब्रिक की मैं खासियत बताती हूँ आपको। देखिए, वैसे ये नॉर्मल सैटिन का कपड़ा है, लेकिन इस पर ना एक लाइनिंग टाइप का कड़क सा लाइनिंग, जो कि अगर आपने नोटिस किया हो तो बेग वगैरह में आता है ना, वो कपड़ा इसमें लगाया हुआ है। हमारी जो साड़ी की कवर आते हैं उसमें आता है, लेकिन इतना मोटा नहीं है, नॉर्मल सा पतला सा कपड़ा इसमें स्टिक किया हुआ है, चिपकाया हुआ है इस कपड़े के अंदर ही आप देख सकते हैं। ये जो दाने दाने वाला कपड़ा होता है ना, जो सारा पॉलीथीन्स भी आती है मार्केट में इसकी, वो इसमें अटैच्ड है। और यहाँ पर ये सैटिन का फैब्रिक है हमारा। इस कपड़े का जो यूज़ है वो पैंट बनाने में ज़्यादातर किया जाता है और दूसरा इसका हम इस्तेमाल करते हैं डिज़ाइनर स्लीव बनाने में, जो वेस्टर्न टाइप के विदेशी टाइप के कपड़े होते हैं। ऐसा नहीं है कि वेस्टर्न में हम कोई ऑफ शोल्डर ब्लाउज बना रहे हैं, ऑफ शोल्डर गाउन बना रहे हैं, तो उसमें हम डिज़ाइनर सी जो स्लीव बनाते हैं ना, बाजू बनाते हैं फ्रिल वाली, उसके लिए इस कपड़े का बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये एक डिज़ाइनर फैब्रिक कह सकते हैं आप इसे। और अगर आप इसकी पैंट बनवा रहे हैं तो भी आपको इसमें अस्तर ज़रूर लगवाना है, क्योंकि दो से तीन बार धुलने पर ये थोड़ा सा लूज हो जाएगा। तो आप ये ना सोचें कि इसमें अस्तर ना लगवाना है, अस्तर तो आपको लगवाना ही लगवाना है। लेकिन जब आप इससे पैंट बनवाएंगे तो पैंट का जो लुक है आयरन करने के बाद इतना प्यारा आएगा ना गाइस, आप एक बार ट्राई कीजिएगा। इसकी पैंट मेरे पास काफ़ी बनने को आ रही है, क्योंकि लुक वाइज ये बहुत अच्छा लगता है। तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा पैंट के लिए। और अगर आप कहेंगे तो मैं इसकी डिज़ाइनर स्लीव भी आपको बनाना बता दूंगी। अब देखिए नेक्स्ट है हमारा सिल्क का फैब्रिक। तो ये आपका सिंपल सिल्क है और ये हमारा रॉ सिल्क है। अब दोनों में आपको डिफरेंस सामने ही नजर आ रहा होगा। देखिए ये फैब्रिक जो है एकदम लूज सा फैब्रिक है और ये जो है थोड़ा सा टाइट है। तो ये दोनों ही हमारे सिल्क के फैब्रिक है। किस फैब्रिक को आपको किस ड्रेसेस में इस्तेमाल करना है ये मैं आपको बताती हूँ। तो पहले हम इसे हटा देते हैं। अब ये वाला जो सिल्क है इसका मैं आपको कपड़ा खोलकर दिखाती हूँ। इसकी पहचान ये है कि इसके बहुत ज़्यादा धागे निकलते हैं, आप देख पा रहे होंगे। अब इससे आपको कभी भी पैंट नहीं बनाना है, ना ही आपको इससे सिंगल लहंगा बनाना है, ना कुर्ती बनाना है, ना सलवार बनाना है। इसे सिर्फ और सिर्फ हम नेट जो रहता है ना, नेट का कपड़ा या टिश्यू का कपड़ा, ऑर्गेन्जा का कपड़ा, उन सभी में अस्तर के लिए काम में लेते हैं ताकि उनकी शाइन एज इट इज रहे और अच्छी सी शाइन आए। तो ये जो सिल्क है बिल्कुल पतला वाला सिल्क है, इसे अस्तर के काम में लिया जाता है ट्रांसपेरेंट फैब्रिक में, ठीक है। इसे हम मेन कपड़े के लिए इस्तेमाल में नहीं लेंगे, बिल्कुल भी, बहुत पतला है। और मीटर वाइज ये 30 से 35 रुपए मीटर ही मार्केट में मिलता है, क्योंकि ये एक तरीके से अस्तर का कपड़ा ही होता है, ठीक है। तो ये सिल्क आपको पैंट ब्लाउज किसी के लिए भी नहीं लेना है।
सिर्फ और सिर्फ अस्तर लगाना है ट्रांसपेरेंट फैब्रिक में तो आपको इसको लेना है, ठीक है। चलिए अब हम रॉ सिल्क को देखते हैं। जो रॉ सिल्क का फैब्रिक है, इसकी आप गाउन, लहंगा, कुर्ती कुछ भी बनवा सकते हैं और पैंट तो इसकी काफ़ी अच्छी लगती है। अभी ये बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, स्पेशली पैंट के लिए काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है इसको। जो हमारी प्लाजो पैंट्स होती है ना, उसके लिए हम इसे काफ़ी यूज़ में लेते हैं। प्लाजोज में नहीं लेना है, पैंट्स में आपको लेना है। अगर आपको इसकी पहचान नहीं पता हो तो मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देती हूँ कि हमारी जो साड़ीज़ होती है, साड़ीज़ में जब अच्छी वाली साड़ी हम लेते हैं तो उसमें आपको ब्लाउज पीस में इस तरह का फैब्रिक मिलेगा। काफ़ी अच्छा कपड़ा होता है, पेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे खोल दिया है। इसके धागे बहुत ज़्यादा नहीं निकलेंगे, वो काफ़ी दिनों से रखा हुआ है इसलिए निकल रहे हैं। लेकिन ये जो कपड़ा होता है ये बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होता है, थोड़ा सा हार्ड होता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो बिल्कुल जो सॉफ्ट होता है ना, इतना सॉफ्ट ये नहीं है, हल्का सा हार्ड है। और दोनों तरफ से इसकी शाइन आप देखिए इक्वल ही है। देखिए ऐसा नहीं कि किस तरफ से ज़्यादा है किसी तरफ से कम है। और थोड़ा सा ये धूप छांव टाइप का होता है, हल्का सा, बहुत ज़्यादा ऐसा टच नहीं होता है इसमें, हल्का सा टच होता है। और इसकी ना पेंट्स काफ़ी पसंद की जाती है क्योंकि लुक वाइज बहुत अच्छी बैठती है ये, इसीलिए रॉ सिल्क हम ज़्यादा लेते हैं पेंट्स के अंदर। अगर बात करें डेली वेयर के अकॉर्डिंग तो डेली वेयर के अकॉर्डिंग ये परफेक्ट नहीं है। और अस्तर की बात करें तो इसमें वैसे अस्तर लगाना चाहिए, मेरा कहना यही है। अस्तर लगाने से क्या होता है कि आपकी जो भी ड्रेस है वो काफ़ी ज़्यादा समय तक चलेगी। ऊपर से क्या होता है, अस्तर नहीं लगवाते हैं ना तो कपड़ा धस जाता है। जैसे कि फिटिंग होती है, लेडीज पेंट फिटिंग ही अच्छी लगती है, तो पेंट जो होती है वो धस जाती है सिलाई की जगह से, इसीलिए आप अस्तर ज़रूर लगवाएं। लेकिन रॉ सिल्क में अगर बहुत मोटा वाला मटेरियल है तो आप ना लगवाएं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए अब नेक्स्ट फैब्रिक देखते हैं। अब ये है हमारा next fabric, cotton polyester mix fabric है ये। ये भी बहुत अच्छा कपड़ा होता है। इसकी भी आप बहुत सारी ड्रेसेस बना सकते हैं। आप इसे सिंगल ब्लाउज भी बना सकते हैं, कुर्ती भी बना सकते हैं, सलवार भी बना सकते हैं और स्पेशली पेंट्स के लिए होता है ये भी। अगर आप डेली वियर में कुछ ऐसा काम है आपका जिसमें आपको बैठना ज़्यादा होता है, ठीक है, वैसे कॉटन काफ़ी कंफर्टेबल है और ये भी कंफर्टेबल है, लेकिन उन गर्ल्स के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा जिनको बैठने का काम होता है, तो बैठने में हमारे क्या सल ज़्यादा बन जाते हैं, तो ये जो होता है इसमें सल कम बनते हैं और साथ ही ये कंफर्टेबल भी होता है। मैं आपको इसे खोल कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये ट्रांसपेरेंट बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि इसमें पॉलिस्टर है, ट्रांसपेरेंट बिल्कुल भी नहीं है, साथ ही कॉटन का थोड़ा सा टच भी है इसमें, बिल्कुल कंफर्टेबल रहेगा ये भी। और ये मैंने आपको बता दिया पचास रुपए मीटर तक आपको मिल जाएगा, काफी अच्छा है, एक तरीके से आप इसे कॉटन ही कह सकते हैं। और इसमें आपको अस्तर लगवाने की कोई भी जरूरत नहीं होगी, आप इसे बिना अस्तर के ही बनवाइएगा, ठीक है, इसमें लाइनिंग की आपको कोई जरूरत नहीं है। तो ये भी एक काफी अच्छा कपड़ा है पैंट्स के लिए, ब्लाउजेस के लिए, डेली वियर में आप कुर्ती वगैरह कुछ भी बनवा सकते हैं इससे।
अब नेक्स्ट ये जो Fabric है, ये कॉटन ब्रॉकेड है, ये बहुत ज़्यादा रिच लुक देता है और मुझे पर्सनली ये Fabric बहुत पसंद आता है। अब इसकी आप देखेंगे तो यहाँ पर कोई गोल्डन या सिल्वर टच नहीं होता है, फिर भी इसमें अलग अलग कलर्स के आप देखेंगे तो थ्रेड होते हैं। मैं आपको बैक से दिखाती हूँ इसे। ये देखिए इसका बैक इस तरीके से, इसमें अलग अलग धागे हैं, ये धागों का वर्क है। देखिए यहाँ पर आपको धागे नजर आ रहे होंगे। तो ब्रॉकेड ही है, लेकिन ये कॉटन में ब्रॉकेड है और इसकी कोटी भी बहुत सुंदर लगती है। इसका क्रॉप टॉप आप बना लीजिए, जैकेट आप बना लीजिए, बहुत सुंदर लुक देता है। और पैंट्स भी इसकी बहुत सुंदर लगती है। ब्लाउज में भी आप ले सकते हैं इसे, ब्लाउज भी इसका काफी अच्छा लगेगा। सारी चीजें इसकी अच्छी लगेगी, बस आपको शरारा नहीं बनाना है, प्लाजो नहीं बनाना है। बाकी ये लुक वाइज बहुत सुंदर लगता है। प्लाजो पैंट्स में काफी सुंदर लगेगा ये कपड़ा। कुर्ती में भी बहुत अच्छा लगता है। सिंपल स्ट्रेट कुर्ती आप इसकी बनवा लीजिए। तो प्राइस की बात करें तो साठ रुपए मीटर, सत्तर रुपए मीटर, अस्सी रुपए मीटर तक भी ये कई मार्केट में मिलता है। तो कॉटन में आपको ये ब्रॉकेट काफी सुंदर लुक देता है। जैसे कि मैंने बताया, मुझे भी ये बहुत पसंद है। तो आप चाहे तो इसे भी पैंट में, कुर्ती में ले सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ब्रॉकेट का Fabric. इस Fabric को काफ़ी ज़्यादा पैंट्स में यूज़ किया जाता है, ब्लाउज में भी यूज़ किया जाता है, लहंगे भी बनते हैं इसके, क्रॉप टॉप्स भी बनते हैं। इसमें अस्तर लगवाना ज़रूरी ही होता है, अस्तर लगवाना ही है आपको, क्योंकि ये जो कपड़ा होता है इसमें देखिए मैं आपको बैक से दिखाती हूँ, इस तरह के ये जरी के तार होते हैं और अस्तर नहीं लगवाने पर इसका जो कपड़ा होता है बहुत ज़्यादा धसता है, इसलिए आपको इसमें अस्तर लगवाना ही लगवाना है। इसे भी आप कुर्ती में, पैंट बनाने में, कोटी बनाने में, जैकेट में, ब्लाउज बनाने में, लहंगे बनाने में इजीली यूज़ कर सकते हैं। इसका लुक बहुत अच्छा आता है और इसमें आपको जैसे कि मैंने बताया अस्तर लगवाना ही लगवाना है। इसका जो नॉर्मल रेट मार्केट में है 80 से 100 रुपए मीटर तक ये मिल जाता है आपको। और इसकी जो पहचान रहेगी, देखिए यहाँ पर बैक से आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ना, हल्के हल्के सी शाइन के तार नजर आ रहे हैं जरी के, तो ये आपकी पहचान रहेगी। ये सीधी साइड से कुछ इस तरह का रहेगा और उल्टी साइड से आपको ये ऐसे रेशे नजर आएंगे, ठीक है। ये गोल्डन गोल्डन सा टच रहता है, सिल्वर टच वाले भी आते हैं, तो ये आपकी इसकी पहचान रहेगी। अब ये है हमारा सैटिन का कपड़ा। इसे भी आप लहंगे में, गाउन में, ब्लाउज में, कुर्ती में और प्लाजो पैंट्स के लिए इजीली इस्तेमाल में ले सकते हैं। ये जो कपड़ा होता है मैं आपको दिखाती हूँ, इसे थोड़ा सा जूम करके। ये आपका यहाँ पर आपको पीछे दाने दाने नजर आएंगे, इसमें आपको नजर आ रहे होंगे। नॉर्मल जो सैटिन का कपड़ा होता है उसमें ऐसे दाने नहीं आते हैं। वन सेकेंड मैं आपको डिफरेंस भी बताती हूँ। तो देखिए ये भी मेरा सैटिन का कपड़ा है और इसे भी मैं पलटा कर आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ इसमें आपको कोई दाने नजर नहीं आएंगे। ये भी एक अच्छी क्वालिटी का साटन है, पर ये जो साटन है ये हाई क्वालिटी का साटन है। इसकी अगर आप पैंट, लहंगा, गाउन कुछ भी बनवाएंगे तो उसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा, क्योंकि इसका जो Fabric है वो काफ़ी अच्छा होता है, मोटाई में भी काफ़ी है। Fabric की पहचान यही है कि पीछे आपको दाने दाने मिलेंगे। तो इसे आप सिंगल भी बनवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पैंट के लिए आप सिंगल इसे बनवा सकते हैं, लेकिन अगर आप गाउन वगैरह बनवा रहे हैं, लहंगा बनवा रहे हैं तो आपको अस्तर ज़रूर लगवाना है, कुर्ती में भी लगाना है।
सो गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो जो बड़ी तो बहुत हो गई थी लेकिन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.